सोलन जिला के धरमपूर स्कूल में शुन्य निवेश्ट नवाचार पर एक दिवस्य प्रदर्शनी का आयोजन किया गया जिसमें जिला भर के अध्याप पकोंने भाग लेकर विभिन विश्वों का गयान बच्चों को देने के उदेश्य से लगाई पर दर्शनी में अपने अपने विचार रखें ताकि बचिल खिल में सहज़ता से घ्ञान अरजित कर सकें जीला भर के आठ खंडों से आई स्कूलों के अधियापकों ने किस सहजता से बच्चों को ग्यान दे सकते हैं परदर्शनी के माध्यम से समझाया उप जीला शिक्षा अधिकारी चंदर महुन शर्मा ने परदर्शनी का अवलोकन किया वे इस प्रणाली को बच्चों के लिए लाबकारी बताया उन्होंने कहा कि बच्चे इस प्रणाली से सहजता से सभी विशों का ग्यान अरजित कर सकते हैं राज के वरिष्ट माध्यमिक पाठशला धरंपूर में एक यहां पर एग्जिवीशन का आयोजन किया गया है हमारे जिला शिक्षन संस्थान जो डाइट सोलन के माध्यम से और अरविंदो सोसाइटी जो की शिक्षा में zero investment नवाचार पे कर रही है कि हम बच्चों को प्रारंबिक स्थरपर किस तरह से उनको खेल खेल में अच्छी शिक्षा एक गुनवत्ता शिक्षा और उनके जो विभिन जो concept है विभिन विशह में उनको कैसे दूर करे तो उस पे ये सारी एक्जिविशन है शिक्षावी भागता ये पर्यास है कि बच्चों को किताबी ग्यान ना दे करके वो अपने आप जो उनमें एक प्रतिवा छुपी हुई है जो टेलेंट छुपा हुआ है उसको कैसे बाहर लाया जा सकता है नो डाउट आज के दिन में बहुत जादा गजट्स हैं बहुत जादा आईटी के हमारे उपकरण है बच्चे उसके माधियम से सीख सकता है लेकिन जो उनके आसपास वातावरण में जो चीज सिखने की वस्त्वें उनको वो कैसे अपने रोजमर्णा के इस्तेमाल में ला सकत बेस्ट जो यहां पर एक्जिबिशन लगाई गई है इसको टेंड करने के लिए आये हैं और इसमें पूरे सोलन डेस्टिक के बहुत ही इनोवेटिव टीचर आये हुए हैं जिन्हों ने अपनी इनोवेशन को शो किया और इससे हमें बहुत बेनफिट हुआ बहुत नए न इनपनी बढ़े बेसे बहुत कोशिश की है कि हम बच्चों को पढ़ाने के लिए नयने तरीकों का अलग लग टीचर अलग लग लॉक्स है टीचर ने यहां पर परदर्शनी लगाई और बताया कि कैसे हम बच्चों में एजुकेशन की क्वालिटी को इंप्रूव कर सकते हैं इससे जो बच्ची स्टो लर्नर है जो मतलब इंटरेस्ट शोर नहीं करते हैं स्टडी में जिनको स परकाश टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें